तो आज हम बात करेंगे चैप्टर नंबर टू स्टेट्स ऑफ मैटर की हम लास्ट वीडियो के अंदर चैप्टर वन को पढ़ चुके हैं और हमने चैप्टर वन के अंदर सारे टॉपिक्स को डिस्कस कर लिया था चैप्टर वन में हमने matter क्या तसक्रा किया था आज matter की states के बारे में बात करेंगे तो हम लोग matter की states के बारे में बात करते हैं matter की four states है सबसे पहली जो matter की state है वो है solid दूसरी matter की state है liquid और तीसरी matter की state है gases और fourth state is plasma क्यूंकि हम mdicate के लिए पढ़ रहे हैं हम plasma को further discuss नहीं करेंगे हमें restrict करना पड़ेगा अपने आपको solid, liquid और gases तक तो आईए ज़रा solid, liquid, gases के behaviors को जानने की कोशिश करते हैं solid, liquid और gases के behaviors सबसे first behavior के अंदर हमें ये समझना है कि solids की shape कैसी होती है तो solids की shape बीटा fix होती है solids की shape fix होती है, जिसको हम लोग definite भी कह सकते है liquid की shape की बात की जाए तो liquid की shape fix नहीं होती इसको जिस container में डाला जाए वो उस container की shape acquire कर लेता है तो liquid की shape indefinite होती है और अगर gases की बात की जाए तो gases की shape भी fix नहीं होती इनको जिस container के अंदर रखा जाएगा जिस slender के अंदर रखा जाएगा तो ये उस slender की shape को acquire कर लेंगे तो हमारे पास slender की shape को acquire करने की वज़ा से या किसी भी container की shape को acquire करने की वज़ा से इन gases की shape को indefinite कहा जाएगा अगर हम volume की बात करते हैं तो solids का एक fixed volume होता है ना ये उस से जादा जगा occupy करते हैं और ना ही उस से कम तो solids की solids का जो volume है वो भी definite होता है fix होता है liquids की बात की जाए तो liquids का volume भी fix रहता है जैसे के अगर आपके पास एक liter water है अगर आपके बास एक liter पानी है तो आप एक liter पानी को आप can के अंदर रखें गेलन के अंदर रखें या आप इसको किसी tub के अंदर रखें तो वो एक liter ही रहेगा वो अपनी height बढ़ाके पानी अपना volume नहीं बढ़ा देगा पानी की height नहीं बढ़ेगी या तो पानी की length बढ़ेगी या पानी के width बड़ेगी अगर आप आप ने पानी को ग्लास के अंदर डाला तो पानी की height बढ़ जाएगी यानिके overall चो पानी कीShow VOLUM होगा VOLUM सेम रहेगा जिस तरीके से भी आप VOLUM लेना है पानी का VOLUM या किसी भी liquid का VOLUM रहेगा वो fix रहेगा वो change नहीं होगा तो इसलिए हम कह सकते हैं कि जो liquids है liquids का volume fix रहता है हाँ अगर gases की बात की जाए तो gases के molecules के दर्मयान में क्योंकि gaps बहुत जादा होता है और इनकी diffusibility बहुत जादा होती है तो इनको जिस container के अंदर रखा जाए है इस पूरे container का पूरा volume occupy कर लेता है यानि कि अगर आप इसको एक छोटी bottle के अंदर बंद कर देंगी gas को तो gas उस volume के अंदर भी उस छोटी सी bottle के अंदर भी pack हो जाएगी और अगर आप gas को perfume को अगर आप spray करके पूरे कमरे के अंदर spray करेंगे indefinite होता है अगर intermolecular forces of attraction की बात की जाए तो solids के molecule के दरम्यान में intermolecular force of attraction बहुत जाद होती है solids के molecule एक दूसरे को बहुत strongly attract करता है और strongly एक दूसरे को जोड के रखते है इनके दरम्यान में binding force बहुत जाद होती है तो इसलिए हम बोल सकते हैं कि solids के molecules के दरम्यान में जो intermolecular force of attraction है वो बहुत जाद है अगर liquids की बात की जाए तो liquids के molecule के दरम्यान में भी liquids का जो cluster होता है उसके molecules के दरम्यान में भी intermolecular force of attraction बहुत जाद होती है इसलिए liquids की भी intermolecular force of attraction high ही होगी यानि बहुत जादा होगी जबके gases के molecules की बात की जाए तो gases के molecules के दर्मयान में कोई force of attraction या कोई force of repulsion नहीं होती according to kinetic molecular theory अब ये मैंने क्यों word add किया है क्योंकि ये थोड़ा controversial है इसको हमें further आगे discuss करना है तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं कि जो liquids हैं इनके molecules के दर्मयान में intermolecular force of attraction negligible होती है एक second intermolecular force of attraction यहाँ पर बहुत ही कम होती है according to kinetic molecular theory kinetic molecular theory के हसाब से इनके दर्मयान में intermolecular force of attraction बिल्कुल भी नहीं होती यह बहुत ही कम होती है ऐसा क्यों है इसको next topic के अंदर discuss करते हैं थोड़ी देर के लिए इस पे wait करते हैं यहाँ पर अगर packing की बात की जाए तो solids क्योंकि solids बहुत tightly packed हैं इसलिए solids की packing बहुत tightly packed वाली होगी जबकि liquids के molecules के दर्मयान में भी solids के molecules के दर्मयान में intermolecular force of attraction बहुत जादा है इसलिए उनके molecules एक दुसरे से tightly packed होंगे liquids के molecules में भी intermolecular force of attraction बहुत जादा है तो इसी लिए liquids के molecules भी tightly packed होंगे अगर gases के molecules की बात की जाए तो gases के molecules के दरम्यान में कोई intermolecular force of attraction या repulsion नहीं है इसी लिए उनके दरम्यान में molecules के दरम्यान में कोई dependency नहीं होती molecules tightly packed नहीं होते बलके एक दूसरे से काफी दूर-दूर होते हैं तो आई इसको लिख लेते हैं कि solid के molecules बहुत tightly packed होते हैं अगर लिक्विड्स की बात की जाए तो लिक्विड्स के molecule भी काफी closely packed होते हैं closely pleased और अगर gases के molecules की बात की जाए they are very far from each other यह एक दूसरे से काफी दूर दूर होते हैं अच्छा अगर solids के pressure की बात की जाए तो solids का pressure नहीं होता लेकिन उसका weight बहुत जाद होता है तो solids का pressure कम होता है solids का pressure कम होता है लेकिन इसका weight बहुत हाई होता है अगर liquids की बात करें तो liquids का pressure moderate होता है लेकिन अगेन लिक्विट्स का वेट बहुत हाई होता है तो लिक्विट्स का वेट काफी हाई होता है लिक्विट्स का वेट बहुत जादा होता है और प्रेशर जो है लिक्विट्स का वो भी मौडरेट होता है यानि कि सॉलिट्स के प्रेशर से काफी जादा है अगर गैसि का प्रेशर एक्स्ट्रीमली हाई होता है एक्स्ट्रीमली जादा होता है लेकिन गैसिस का कोई प्रेशर नहीं गैसिस का कोई वेट नहीं होता तो हम यहाँ पर लिख देता हूं गैसिस का कोई वेट नहीं होता है या बहुत ही कम वेट होता है जिसको हम negligible count कर सकते हैं, considerable बिल्कुल नहीं होता है, यहाँ पर लिख दिया है, considerable नहीं होता, negligible होता है, ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, students, हमारे पास solids की density की बात करते हैं, solids की density, देखें, solids की जो density है, वो काफी ज़्यादा होती है, क्योंके solids compact होता है, यह कम volume occupy करते हैं, और इनका mass ज़्यादा होता है, इसलिए overall इनकी density ज़्यादा आती है, यानि density का formula होता है, mass upon volume, क्योंके solids का volume, जो के volume denominator के नहीं मुझूद है, solids का volume कम होता है, क्योंकि यह tightly packed होता है, और इनका mass बहुत ज़्यादा होता है, तो overall इनकी density ज़्यादा होती है तो इनकी density high होती है अगर liquids की बात की जाए तो liquids भी कम volume को पाई करते हैं और इनका weight या इनका mass बहुत ज़्यादा होता है इसलिए इनकी density भी high होती है आम तोर पे solids की density सबसे high होती है ऐसा ज़रूरी नहीं है कोई hard and fast rule नहीं है क्योंकि ice solid है और उसकी density कम है water liquid है उसकी density ज़्यादा है लेकिन आम तोर पे generally solids की density ज़्यादा होती है और liquids की density solids के मकाबले में generally कम होती है gases क्योंकि बहुत ज़्यादा volume occupy करती है लेकिन इनका mass बहुत कम होता है इसी लिए इनकी density बहुत ही कम हो जाती है negligible हो जाती है तो इनकी density में लिखते हैं very low या negligible अगर बात करते हैं diffusibility की तो gases की diffusibility बहुत जाद होती है diffusibility का मलब क्या है diffusion पहले समझते है diffusion का मलब होता है फैलना diffusion एक किसी ग्यास का आप ऐसे समझ सकते हैं कि diffusion का मदला है फैलना higher concentration से lower concentration पर अगर हम perfume spray करेंगे तो perfume की nozzle से perfume की nozzle से spray निकलेगा और वो पूरे कमरे के अंदर पूरे container के अंदर फैल जाएगा तो अगर आप देखेंगे जब perfume की nozzle से जो bottle है उसकी nozzle से जब perfume निकलेगा जो vapors निकलेंगे उस time पर उस particular जगह पर उसकी concentration बहुत जादा होगी लेकिन container में concentration perfume की काफी कम है तो perfume के molecules higher concentration से lower concentration की तरफ move कर जाएगे तो आप इसको ऐसे ले सकते हैं जैसे अगर आपकी जो bike है या कोई cycle है उसका tire puncture हो जाता है तो tire puncture होने की वज़ा से जो हवा जो air है tire के अंदर जो tube के अंदर जो air है वो hole से निकल के foreign बाहर की तरफ निकलती है क्योंकि बाहर का pressure कम है बाहर air कम है और अंदर air का pressure जाद है तो air diffuse हो जाती है एर बाहर फैल जाती है तो यहां पर हम बोल सकते हैं कि gases के diffusion एक जगह से दूसरी जगह पहलने का हम बोलते हैं diffusion और gases की diffusibility बहुत जाद होती है अब diffusibility और diffusion में क्या फरक है तो यह आप ऐसे समझते हैं diffusion का मलब है फैलना और diffusibility का मलब है उसकी फैलने की capacity जैसे liquids भी diffuse होते हैं और gases भी diffuse होती है लेकिन क्योंकि gases की capacity जादा है तो gases की diffusibility जादा होगी लेकिन diffusion phenomenon का नाम है तो phenomena तो दोनों में हो रहा है लेकिन capacity क्योंकि gas की जादा है और liquids की कम है तो हम यहाँ पर लिखेंगे कि gases की diffusion या diffusibility gas की बहुत हाई है और liquids की जो diffusibility होती है वो moderate होती है और solids की diffusibility की बात की जाए, तो solids की diffusibility कम होती है, लेकिन solids की diffusibility ऐसा नहीं कि बिल्कुल भी नहीं होती है बहुत कम होती है, अगर हम इसकी examples की बात करें, तो जैसे कि corrosion है, जैसे कि किसी metal को जंग लग जाता है, तो वो आहिस्ता, आहिस्ता, slowly, slowly पहलता है, अब किसी metal की diffusion, किसी metal पे जो corrosion rate है, वो जादा होता है और किसी metal का corrosion rate कम होता है लेकिन ऐसा नहीं है, कि solids में diffusion नहीं होती है, एक example आप और ले सकते हैं, जैसे कि radioactive decay, radioactive decay होता है लेकिन इसका rate बहुत कम होता है इसकी speed बहुत ही slow होती है इसलिए हम यह कह सकते हैं कि solids में diffusibility होती है, लेकिन बहुत ही कम होती है तो यहाँ पर मैंने लिग दिया negligible, अब बात करते हैं compressibility की, compression मलब किसी चीज को कम कर देना, और मलब किसी चीज को contract कर देना जैसे कि अगर मेरे पास gases है, gases को contract किया जा सकता है, compress किया जा सकता है बहुत जादा pressure apply करके या मामूली सा pressure apply करके भी gases को compress किया जा सकता है लेकिन liquids को compress करना इतना आसान नहीं होता, liquids को compress करने के लिए hydraulics की example ली जा सकती है, कि बहुत high, बहुत जादा pressure उसके उपर अप्लाइ करना पड़ेगा तब जाके liquids थोड़ा compress होता है बहुत little amount में compress होता है और solids को compress करना possible नहीं है अब बात करते हैं solids की dependency की तो solids के molecule क्योंकि काफी tightly packed होता है इसलिए एक दूसरे पर बहुत ज़्यदा depend करता है अगर liquids की बात की जाएगी तो liquids के molecule भी एक दूसरे से closely packed होता है closely packed होने के बजह से उनकी लिकुइट के मोलیक्यूल भी एक दूसरे पर बहुत ज़्यादा डियपेंट करते हैं अगर solid का एक मोलीक्यूल वाइबरेट करता है तो ultimately दूसरा मोलीक्यूल भी वाइबरेट करता है Similarly, liquid का एक मोलीक्यूल मूफ करता है layer by layer मूफ करता है तो दूसरा molecule भी मूफ करता है इसलिए दोनो के molecules एक दूसरे पर dependent होता है अगर gases की बात की जाए तो gases के molecules के दर्मियान में कोई inter-molecular force of attraction नहीं होती या बहुत कम होती है इसलिए gases के molecules एक दूसरे पर depend नहीं करता है अब बात करते हैं gases की gases दो टाइप्स की होती है real gases ideal gases ideal gases वो gases जो के सारे gas law obeys करती है irrespective of the temperature and pressure यानि ideal gas ideal gas वो gas है ideal gas वो gas है वो gas which obeys all gas laws all gas laws at every temperature at every temperature and pressure लेकिन अगर बात की जाए real gases की तो real gases सारे gas laws को obeys नहीं करती हर temperature और pressure पर real gases real gas do not obey don't obey all gas all gas at every temperature and pressure कहां फर्क आता है कहां हम एक demarkation line create कर सकते हैं real gases और ideal gases के दर्मियान में तो आईए ज़र समझते हैं kinetic molecular theory के साब से आपको याद होगा इस chapter के शुरू में मैंने कहा था कि gases के दर्मियान में कोई inter-molecular force of attraction या repulsion नहीं होती according to KMT kinetic molecular theory अगर gases के molecules एक दूसरे से दूर दूर होते हैं तो उनके दर्मियान में यकीनन कोई force of attraction या repulsion नहीं होती लेकिन उस वक्ट क्या होगा जब gases के molecules एक दूसरे के करीब आ जाएंगे तो ज़र समझते हैं अगर हमारे पास gases के molecules एक दूसरे के करीब आ जाएंगे let's say high pressure किया high pressure या low temperature high pressure या low temperature पर gases के molecules एक दूसरे के करीब आ जाएंगे तो जब gases के molecules एक दूसरे करीब आ जाएंगे तो उनके दर्मियान में intermolecular force of attraction या repulsion भी develop हो जाएगी तो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ at high pressure at high pressure and low temperature real gases real gases real gases can have intermolecular force of attraction intermolecular force of attraction and repulsion as well so so real gas don't obey real gas don't obey all gas loss all gas loss at high pressure and low temperature इसको NMD cat के नहाँ बहुत जादा पूछे जाते हैं इसको discuss करना बहुत ज़रूरी है all gas laws at high pressure and low temperature इस सवाल को ऐसे भी पूचा जा सकता है कि real gas कब ideal behavior को ओबे नहीं करती तो आप यह कह सकते हैं के ideal behavior को कब ओबे नहीं करती जब प्रेशर हाई हो और low temperature हो क्योंके molecules एक दूसरे करीब करीब आ जाएंगे तो आप यहाँ पर यह लिख सकते हैं so real gas don't obey all gas laws यह don't obey ideal behavior ideal behavior at high pressure and low temperature लेकिन अगर बात की जाए के real gas कब ideal behavior follow करती है तो आईए ज़र उसको समझते हैं अगर हमारे पास high temperature हो high temperature हो यह low pressure हो तो उस सूरत में क्या होगा high temperature यह low pressure पर देखें high pressure पर high temperature पर क्या होगा high temperature पर molecules की kinetic energy बहुत जादा बढ़ जाएगी high temperature पर molecules की kinetic energy molecules की kinetic energy बहुत जादा बढ़ जाएगी जिससे उनकी speed बहुत जादा बढ़ जाएगी और वो एक दूसरे से दूर दूर भाग जाएगे तो हमारे पास होगा क्या कि हाई टेंपरेशर पर काइनेटिक एनेटिक बढ़ेगी तो स्पीड भी बढ़ जाएगी विलोसिटी बढ़ जाएगी तो मॉलिक्यूल एक दूसरे से दूर भागेंगे मॉलिक्यूल विल मूफ विल मूफ अवे फ्रॉम इच अदर तो जब मॉलिक्यूल एक दूसरे से दूर दूर हो जाएंगे तो उनके दर्म्यान में कोई इंटर मॉलिक्यूल फोर्स ऑफ अट्रेक्शन ये रिपल्चन क्रियेट नहीं होगी सिमिलर्लिया अगर लो प्रेशर की बात की जाए तो लो प्रेशर पे भी गैसे की मॉलिक्यूल एक दूसरे से दूर दूर हो जाते हैं जब गैसे की मॉलिक्यूल एक दूसरे से दूर दूर हो जाएंगे तो फिर दुबार कोई इंटर मॉलिक्यूल फोर्स ऑफ अट्रेक्शन ये रिपल्चन नहीं होगी तो हम यह कह सकते हैं at high temperature and low pressure real gas obey ideal behavior अब मैं कब से gas laws, gas laws किये जा रहा हूँ तो एक काम करते हैं सबसे बहले gas laws को discuss ही क्यों ना करना है तो आए ज़रा gas laws को discuss करते हैं gas laws में हमारे पस कुछ laws हैं जैसे boils law, avogadro's law, charles law, delton's law of partial pressure और graham's law of diffusion तो आए ज़रा इनको discuss करते हैं सबसे पहले boils law को discuss करेंगे boils law boils law में boils ने ये कहा कि volume inversely proportional होता है pressure के किसी भी gas का volume inversely proportional होता है उस gas के pressure के अगर आप pressure बढ़ा देंगे तो volume कम हो जाएगा और अगर आप pressure कम कर देंगे तो volume बढ़ जाएगा हमारे पास इसको ऐसे लिखा जा सकता है volume is inversely proportional to pressure और अगर इसको further drive किया जाए तो further हमारे पास formula निकल के आता है P1 V1 equals to P2 V2 again ये NMD cat है तो derivation जरूरी नहीं है सिर्फ formula जहन में रखके numerical solve किया जा सकता है अगर बात की जाए चार्ल्स लॉग की तो चार्ल्स लॉग में ये कहा गिया है कि volume directly प्रोपोशन होता है temperature के अगर आप temperature बढ़ाएंगे तो volume खुद बखुद बढ़ जाएगा और अगर आप temperature कम करेंगे तो volume खुद बखुद कम हो जाएगा इसको हम कैसे समझ सकते हैं इसके लिए आप dairy life में एक example ले सकते हैं आप एक गुबारा फुला लेंगे तो आप उसको पहले measure कर लेंगे तो आप उसको refrigerator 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 कर लेंगे इसको ज़रूर करके देखेगा similarly हमारे gas के cylinders क्यों फटते हैं क्यों blast होता है gas के slanders के अंदर इसको ज़रा समझते हैं अगर हम gases के molecules की बात की जाए करें तो gases के molecules का एक बहुत ज़़धा pressure होता है अगर हम gases के molecules को compress करते हैं cylinder के अंदर तो बहुत ज़्यादा molecules कम जगा occupy करते हैं यानि अगर आप उनका volume कम कर देते हैं बहुत सारे gas के molecules को compress करके उनका volume कम करके एक cylinder के अंदर उनको occupy कर देते हैं तो ultimately उनका pressure बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है अगर आप gases के cylinder को उनकी capacity से ज़्यादा fill up करेंगे तो gases के जो pressure है वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा जिसकी वज़ा से cylinder blast हो सकते हैं तो यहाँ पर boils law की application हमें साफ दिखती हैं अगर हम बात करें charge law को continue रखते हुए volume directly proportional होता है temperature के तो अगर आप इसको drive करेंगे तो हमारे पास formula निकल के आएगा V1 upon T1 बराबर होता है किस चीज़ के V2 upon T2 के similarly एवगाडरोस law के अगर हम बात करते हैं तो एवगाडरोस law पे एवगाडरोस law में आप यह समझाते हैं कि volume directly proportional होता है number of moles के जितने ज़्यादा number of moles होंगे उस gas का volume उतना ही ज़्यादा होगा अगर किसी gas के moles की दादाद ज़्यादा है तो उस gas का volume भी बढ़ जाएगा अगर किसी gas के moles की दादाद कम है तो ultimately volume कम हो जाएगा लेकिन यह बात इतनी खास नहीं है जितनी खास एक और बात है एवगाडरोस law का जो second statement है वो second statement में कहता है कि अगर दो या दो से ज़्यादा gases का equal volume हो तो उनके number of molecules बराबर होंगे यहाँ पर यह statement लिख देता हूँ equal volume equal volume of two or more gases equal volume of two or more gases contains equal number of molecules यानि के अगर हमारे पास एक gas है methane gas और एक और gas है hydrogen gas हमने दो examples लेनी अगर हमारे पास methane gas के भी two moles है और हमारे पास hydrogen gas के भी two moles है तो ultimately इनके molecules कितने हो जाएंगे इनके molecules 2 को multiply कर लिए 6.02 exponential 23 से तो हमारे पास इनके molecules की तादाद आ जाएगी 12.04 exponential 23 अगर यहाँ पे भी two moles है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 12.04 exponential 23 molecules तो हमें इतना समझ में आ गया कि अगर दो gases के moles सेम होंगे तो उनके molecules भी सेम होंगे लेकिन अगर आप बात करें दो gases के दोनो gases के volumes की तो अगर दोनो gases के volume सेम है तो क्या होगा दरह देखते हैं लेट से हमारे पास methane gas है तो methane gas का volume है 44.8 decimeter cube at standard temperature and pressure हमारे पास hydrogen gas का volume कितना है hydrogen gas का volume है 44.8 decimeter cube at standard temperature and pressure दोनो gases का volume सेम है यहाँ पर अगर आप यहाँ पे moles निकालेंगे तो moles निकालने का formula हमने पढ़ा था वो formula क्या था कि volume को divide कर दिया जाए molar volume से और molar volume होता है 22.4 तो number of moles निकलेंगे हमारे पास 2 और यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे number of moles यहाँ पे भी 44.8 को 22.4 से divide करेंगे तो यहाँ पे भी number of moles आजेंगे हमारे पास 2 दोनों जगा पे दो-दो moles आगाए अगर आपने देखा equal volume है तो equal volume होने की वज़ा से number of moles same आए equal volumes होने की वज़ा से number of moles क्या आए? same आए जब number of moles same आए तो दोनों के molecules भी क्या हो जाएंगे? same हो जाएंगे तो आपको avagados log की जो second statement में समझ आ गई होगी कि अगर दो gases का volume equal होगा तो दोनों gases के number of molecules भी equal होंगे avagados law की अगर हमने बात करी तो avagados law में ये कहाता है volume directly proportional होता है number of moles के अगर आप volume बढ़ाएंगे तो number of moles बढ़ेंगे या अगर आप number of moles को कम करेंगे तो volume ultimately कम हो जाएगा क्योंके direct relation है अगर आप इसको drive करेंगे तो हमारे पस जो formula आएगा वो formula हो जाएगा V1 upon N1 equals to V2 upon N2 अब avagados law से बढ़के आगे की तरफ चलते हैं हमारे पस एक equation है जो के बहुत important है समझना वो है general gas equation general gas equation क्या है general gas equation is the combination of general gas equation is the combination of all gas loss सारे gas loss का combination है जैसे के volume inversely proportional है pressure के volume inversely proportional है volume directly proportional है temperature के और volume directly proportional है number of moles के अगर आप तीनों को combine कर देंगे तो हमारे पस formula हो जाएगा 1 upon P multiply by T multiply by N अगर आप इसको solve करेंगे तो हमारे पस formula आजाएगा PV equals to NRT PV equals to NRT का formula हम दुबारा discuss करेंगे numericals के अंदर किसी और वीडियो के अंदर फिलाल बात करते हैं R की R is called general gas constant और R की value होती है 0.0821 0.0821 decimeter cube atmospheric mole inverse Kelvin inverse ये इसका पूरा unit है similarly R की एक और value होती है ऐसा units में R की value होती है 8.314 Joule mole inverse Kelvin inverse अच्छा अगर बात करते हैं R की बाद अगर हम लोग बात करते हैं बीटा pressures की तो pressure के units बहुत जाद हो units की conversion भी बहुत जाद है important है तो आगे जर आप पहले pressures की बात कर लेते है pressure की units की बात कर लेते है units of pressure units of pressure में सबसे पहला pressure, सबसे पहला unit, ऐसा unit वो है newton upon meter square, जिसको pascal कहा दाता है, newton upon meter square, जिसको कहा दाता है pascal, similarly pressure का एक और unit है, वो है atmospheric, pressure का तीसरे unit है tor, चौता है millimeter of hg, पांच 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 unit है वार, और छटा unit है pressure का pounds per square inch psi, in units की एक दुसरे में conversion भी समझ लेते हैं, यह बड़ी important conversion है, अगर हम बात करते है one atmospheric की, तो one atmospheric बराबर होता है 101, 365 pascal के, इसको आप 101, 101, 365 newton upon meter square भी कह सकते हैं, similarly, अगर हम बात करते है one atmospheric की, तो one atmospheric बराबर होता है, 760 tor की, 760 tor के बराबर होता है, एक atmospheric अगर हम one atmospheric की फर्दर बात करें तो one atmospheric बराबर होता है 760 mm of Hg के, आपने गोर किया होगा, कि one atmospheric 760 tor की भी बराबर है, और one atmospheric 760 mm of Hg के भी बराबर है इसका मलब कि one tor one mm of Hg के बराबर है यहाँ पर मैं यह लिख सकता हूँ कि one tor one tor बराबर है, one mm of Hg के, अगर बात की जाए one atmospheric की फर्दर तो one atmospheric बराबर होता है, 14.7 PSI के, यह कुछ ऐसी important conversions है, जो के आप से MCQs के ने पुछी जा सकती है तो इनका हयाल रखेगा, अब ज़रा आगे बढ़ते हैं Delton's Law of Partial Pressure पे Delton's Law of Partial Pressure Delton's Law of Partial Pressure यह कहता है कि अगर एक सिलेंडर में बहुत ज़ादा non-reactive gases हैं यानि के ऐसी gases जो एक दूसरे से react करके compound form नहीं करती, अगर उन gases की बात की जाएगी तो उन gases का अपना अपना एक individual pressure होगा अगर उन सारे individual pressures को add कर लिया जाए तो आपके बास total pressure निकल आएगा, यानि Delton's Law of Partial Pressure के हिसाब से total pressure total pressure of two or two or more non-reacting gases, यह non-reacting बढ़ा important है non-reacting gases is the sum of is the sum of all the pressures all the individual pressures all the individual individual pressures of the gases in a mixture असान अलफाज में अगर हमारे पास चार gases हैं, तो चारों gases का अपना अपना एक individual pressure होगा अगर उन चारों pressures को add कर दिया जाए तो total pressure निकल आएगा अब आप सोचेंगे कि यह कौन सी कमाल की बात हुई तो बेटा यह वाकी कमाल की बात है इसको जरा समझते हैं कि क्यों क्योंकि हमारे पास अगर एक slender के अंदर ऐसी gases हैं जो कि एक दूसरे से react नहीं कर रहीं जैसे कि मैंने यहाँ पर एक slender बनाया है यहाँ बहुत सारी gases हैं जिनको मैंने डिफरेंट डिफरेंट कलर से शो किया है अगर यह gases एक दूसरे से react कर जाएंगी तो होगा क्या कि यह compound बना लेंगी और जब compound बना लेंगी तो यह इसका अभलब gases के molecules एक दूसरे से attract हो रहें attract हो रहें तो यह slender के middle में रहेंगे और एक दूसरे से जादा टकराएंगे नहीं क्योंकि यह compound फॉर्म करते जाएंगे लेकिन अगर यह gases के molecules एक दूसरे से react नहीं करेंगी यह non reacting gases के molecules होंगे तो यह क्या करेंगे एक दूसरे से collide करेंगे फिर यह एक दूसरे से collide करने के बाद slender की wall से collide करेंगे जब यह slender की wall से collide करेंगे तो होगा क्या कि slender की wall पर pressure generate करेंगे तो जितनी collisions होंगी उतना जादा pressure develop होगा और collisions उतनी ही होंगी जितने number of molecules होंगे इसका सीधा साधा मतलब यह है कि अगर number of molecules एक दूसर से react नहीं करते तो बराबर रहेंगे जब number of molecules बराबर रहेंगे तो number of effective collisions भी count की जा सकती है और जब number of effective collisions पतल लग जाएंगे तो total pressure भी count कर लिया जाएगा इसका मतलब में ही है कह सकता हूँ कि अगर methane gas का अपना individual pressure है क्योंकि उसके molecules की मदद से उनकी molecules की collision की बज़े से produce हुआ है तो hydrogen gas के molecules की collision की बज़े से भी उसका pressure दिखा जा सकता है similarly oxygen gas का फिर nitrogen gas का ये चारों gases आपस में non-reacting है जब ये चारों non-reacting gases एक दूसरे से collide करेंगी और फिर wall of container से collide करेंगी तो बहुत ज़्यादा pressure build up करेंगी और इस pressure को मैं total pressure कह सकता हूँ mathematically total pressure बराबर होता है सारी gases के pressure के समके तो pt बराबर होगा p1 plus p2 plus p3 plus p4 अब आप कहेंगे कि अगर हमें total pressure पता लग जाए तो क्या partial pressure मालूम किया जा सकता है हमें इतना तो समझ मांगे कि अगर सारी gases का pressure पता है तो हम total pressure निकाल सकते हैं लेकिन उस वक्त किया जब हमें किसी gas का pressure ही ना पता हो किसी gas का individual pressure ना पता हो लेकिन total pressure पता हो तो इसका बहुत असान तरीका है देखें total pressure नापने की एक device होती है जिसका नाम होता है barometer आप barometer से किसी भी gas का pressure मालूम कर सकते हैं जैसे कि आपने tire वाले के पास देखा होगा जो tire के अंदर tube भरते हैं उनके पास एक device होती है जिससे वो gas का pressure नाप लेते हैं अब जब वो gas का pressure नापते हैं number of molecules की मदद से आप किसी एक specific gas का partial pressure मालूम कर सकते हैं इसको अभी हम अभी numericals के ने discuss कर लेते हैं जैसे के example के तौर पर अगर मैं बात करूँ सबसे पहले formula लिख लेते हैं किसी gas का partial pressure निकालने का formula क्या होता है partial pressure divided by total pressure बराबर होता है number of moles of gas divided by total number of moles के अगर मैं example की तौरह बात करता हूँ कि हमारी जो air है जो हमारी atmospheric air है हमारी atmospheric air में oxygen gas की तादाद है oxygen की तादाद है 21% तक almost हम इसको round off में 20% कर लेंगे nitrogen gas की तादाद है 78% और carbon dioxide की तादाद है carbon dioxide की जो percentage है वो है less than 1% अगर मैं फिलहाल carbon dioxide gas को for the sake of simplicity ignore कर देता हूँ और इनको round off कर लेता हूँ तो nitrogen gas की तादाद हो जाएगी 80% और oxygen gas की value हो जाएगी 20% तो आईए ज़र इसको calculate करते है nitrogen gas का pressure मालूम करते हैं और हमारी oxygen gas जो atmospheric air के अंदर है उसका टूआ कर लेद सक्ना तो कर जाएगी रण्शASON कर दो कि ऑीएल rereuk कि माल कर णको कर दोERS जिन है तो प्पन सेल्यक एंप्सकॉत की ख़र भता है जाएगी 9 से, ब कर दो भताएगी हम्थर आपके जव कर दोढ़। झाल झाल